नमस्ते मेरा नाम डेविड है और आप देख रहे हैं दिललन टॉप हिंदू समाज पाटी की नेता कमलेश तिवारी की हत्या के मामले में रोज नए एंगल सामने आ रहे हैं कमलेश तिवारी की 18 अक्टूबर को लखनव में हत्या कर दी गई थी 19 अक्क्टूबर को उत्तर प्रदेश की DGP ओपी सिंग ने प्रेस कौनफरेंस में वारदात के खुलासे का दावा किया था बताया था कि 30 लोगों को सूरत से और दो लोगों को बिजनोर से गिरक्तार किया गया है UP DGP ओपी सिंग ने दावा किया था 2015 में कमलेश्तिवारी ने पैगंबर मुहम्मद पर जो बैवादित बयान दिया था उसी से नराज होकर कमलेश्तिवारी की हत्या कर दी गई लेकिन कमलेश्तिवारी के घर वाले हत्या के लिए किसी और को जिमेदाठार आ रहे हैं वहीं कमलेश तीवारी का एक वीडियो सामने आया है इस वीडियो में उन्हें ने जो कहा वो आप खुद ही सुन लिजी कमलेश तीवारी ने अपनी हत्या की शाजिस की बात की थी लेकिन किसी का नाम नहीं लिया था हलंकि बेटे की हत्या के तूरंतवाद कमलेश की मा ने कहा था कि जब अखिलेश यादव मुखे मंत्री थे तो कमलेश को हत्या की धमकी मिली थी लेकिन उस वक्त कुछ नहीं हुआ अब योगी सियम बन गए तो मेरे बेटे की हत्या कर दी गई अखिलेश सरकार में बेटे को सुरक्षा मिली थी लेकिन योगी सरकार ने सुरक्षा हटा ली ये हत्या बीजेपी के एक नेता श्रीव कुमार गुपता ने करवाई है क्योंकि उसका मेरे बेटे से एक मंदिर के जमीन को लेकर विवाद चल रहा था वहीं 20 अक्टूबर को सियम योगी आधितिनाज से मुलकात के बाद कमलेश तिवारी की मा ने कहा था परिवार को जवरजस्ती सीतापूर से लखनव लाया गया मुखे मंतरी से मुलकात करवाई गई पुलिस हमारे उपर लगतार दबाव डाल रही थी जबकि किसी हिंदू परिवार में अगर किसी की मौत हो जाती है तो वो 13 दिनों तक घर से बाहर नहीं निकलते हैं सीम से मिलने के बाद बाहर आकर तिवारी की मा ने कहा था मुखे मंतरी से मुलकात संतोस जनक नहीं रही हमारे उपर मुलकात करने का बहुत दबाव था अगर मेरे बेटे को न्याय नहीं मिला तो हम तलवार उठार लेंगे कमलेस तिवारी की हत्या की जांच चल रही है जांच पूरी होने के बाद पता चलेगा कि कमलेस की हत्या किस में और क्यों की लेकिन कमलेश तिवारी की मा को सुम तिवारी ने सरकार पर ही आरूप लगा दिये हैं कमलेश का Facebook Live वीडियो भी किसी और साजिस की बात कर रहा है इस मामले में जो भी अपडेट होगा ललन टॉप आपको बताता रहेगा अगर इस वीडियो को आप YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए और अब तक आपने हमारा आप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए Thank you